मकर राशि वाले दोस्तों, आपकी राशि के स्वामी स्वयं कर्मफलदाता शनि देव है, इसलिए अन्य राशि वाले यह सोचते हैं मकर एवं कुंभ राशि वाले किस्मत के धनी होते हैं, उन पर शनि की विशेष कृपा बनी रहती है, इसलिए वह बड़ी-बड़ी कंपनियों के मालिक, भू संपत्ति के स्वामी और बड़े-बड़े पदों पर आसीन होते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके पीछे आपकी जो तपस्या, संघर्ष और मेहनत है वह उनको दिखाई नहीं दे रही है। उन्हें नहीं ज्ञात शनि अपने और पराये में कोई भेदभाव नहीं करता है, इसलिए शनि को कर्मफलदाता की उपाधि से नवाजा गया है। बाहर वालों पर बाद में, पहले अपनों पर शनि की गाज गिरती है, इसलिए ही मेहनत पसंद शनि के प्रभाव से आपको कर्म क्षेत्र पर अधिक मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात एक करना पड़ता है। कर्म क्षेत्र पर आप पूरी लगन, मेहनत, निष्ठा और ईमानदारी से कार्य करते हैं, तब जाकर कर्मफलदाता शनिदेव की प्रसन्नता के पात्र बनते हैं तथा सफलता एवं उन्नति प्राप्त होती है। इसलिए अब आप निश्चिंत रहें, शनि मेहनत का पूरा फल लाभ के रूप में प्रदान करेगा। मेहनत करने वालों को शनि कभी निराश नहीं होने देता है। दोस्तों, हाल ही में आपकी राशि पर साढ़े साती के पाँच वर्ष व्यतीत हो चुके हैं। यह पाँच वर्ष किसी बुरे स्वप्न से कम नहीं रहे हैं। इन पाँच वर्षों में शनि की पूरी गाज आप पर गिरी है। हर तरफ से निराशा और संकट के घनघोर बादल छाए प्रतीत हुए हैं। कहीं से भी सुख चैन जैसे फल नहीं मिले हैं। आय में कमी तो खर्चों में वृद्धि भी तनाव का कारण बनी। मानसिक अशांति एवं अनिद्रा जैसे भाव पैदा हुए। करियर हो, दाम्पत्य जीवन हो या संतान क्षेत्र हो, मकर राशि वाला हर कोई कहीं ना कहीं से बुरी तरह से प्रभावित दिखाई दिया है। सच मानो तो साढ़े साती के व्यतीत यह पाँच वर्ष किसी बवंडर से कम नहीं रहे हैं। अब बवंडर निकल चुका है, लेकिन बवंडर अपने पीछे जो कचरा छोड़ जाता है वह साफ होना बाकी है। शनि शनि से वह भी साफ हो जाएगा। मकर राशि की साढ़े साती का अंतिम चरण नकारात्मक से कहीं अधिक सकारात्मक रहेगा, परंतु आपके कमेंट्स से ऐसा लग रहा है आपको वह शुभ फल प्राप्त नहीं हो रहे हैं जो कि होने चाहिए थे, जिसकी आप आशा किए हुए हैं। दोस्तों, शनि धीमी गति से चलने वाला एक वृद्ध ग्रह है, इसलिए राशि परिवर्तन के कुछ समय तक पिछली राशि का ही प्रभाव दिखाता है। वैसे भी राशि परिवर्तन के कुछ समय बाद शनि सूर्य की किरणों से अस्त होकर प्रभावहीन हो चुका है, इसलिए वह शुभ फल देखने को नहीं मिल रहे हैं जो कि मिलने चाहिए। शनि राशि स्वामी के साथ साथ आपकी राशि के लिए धन भाव का स्वामी भी है, इसलिए राशि स्वामी और धन भाव के स्वामी के रूप में शनि का अस्त होना स्वास्थ्य के साथ साथ धन के आवागमन पर भी रोक लगाए हुए है। मार्च माह के प्रथम सप्ताह के अंत में 6 मार्च के बाद शनि सूर्य की किरणों से दूर होकर अस्त अवस्था से उदय हो जाएगा। शनि के उदय होने से आपके स्वास्थ्य के साथ साथ बैंक बैलेंस भी चमकेगा। अनावश्यक मानसिक अशांति और अनिंद्रा जैसी स्थिति से छुटकारा मिलेगा। डर, संशय और वहम जैसी स्थिति से बाहर आएंगे। सुख चैन जैसे फल मिलेंगे। दुख, रोग और शोक जैसे भाव आपके पास भी नहीं फटक पाएंगे। विचारों में बनी हुई नकारात्मकता काफी हद तक दूर हो जाएगी। सोच सकारात्मक देखने को मिलेगी। दोस्तों, साढ़े साती किसी भी राशि पर चल रही हो, उनमें से एक चरण ऐसा होता है जो सुखों में वृद्धि लेकर आता है। मकर राशि के लिए वह साढ़े साती का अंतिम चरण है जो सुखों में वृद्धि लेकर आता है। यह चरण पिछले चरणों की तुलना में काफी सकारात्मक रहेगा। इसमें अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। पिछले समय से शनि ने जो छीना है सूद समेत वापस लौटाएगा। जैसे जैसे समय व्यतीत होता जाएगा शनि का बल बढ़ता जाएगा। 22 अप्रैल को गुरु भी राशि परिवर्तन कर आपकी राशि के सुख भाव में प्रवेश कर जाएगा। पिछले समय से गुरु के सहयोग में भी कमी बनी हुई है। करियर के दृष्टिकोण से भी गुरु का राशि परिवर्तन अनुकूल रहेगा। रोजगार की तलाश कर रहे दोस्तों को रोजगार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। मकर राशि वाले मेरे वह दोस्त जो विदेश जाने के लिए प्रयासरत हैं, उनके लिए परिस्थितियां काफी अनुकूल बनी हुई हैं। विदेश से तार जुड़ेंगे। कार्य व्यवसाय का विस्तार विदेश तक संभव है। आने वाले समय में शनि और गुरु का गोचर आपको पूर्ण रूप से सहयोग करेगा। विदेशी स्रोतों से आय और व्यय के योग बनेंगे। विदेश यात्रा के अवसर प्राप्त होंगे। मेरे वह दोस्त जो विदेश में रह रहे हैं वह अपने देश में आएंगे। कुटुंबी जनों से मिलने का सौभाग्य प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन और करियर में पेश आ रही परेशानियां भी दूर होंगी। जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर काफी सकारात्मक परिवर्तन आएगा। अपने कार्यों के प्रति बने अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भाव दूर होंगे। कार्यों के प्रति झुकाव बढ़ेगा। नौकरी पेशा दोस्तों के वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ कोई विवाद है तो वह विवाद भी दूर होंगे। शनि शनि से मकर वालों के लिए हर प्रकार से परिस्थितियां अनुकूल बनती जाएंगी। दोस्तों, जाते जाते कमेंट बॉक्स में शनि देव की जय जयकार करते जाएं। इसके साथ ही कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।